गुड मॉर्निंग नमस्कार श्वागत आपका हमारे चैनल जियस अश्टुडी 94 में और दोस्तों मेश तो दोस्तों आज अंगल में बहुत तेज बारिश हो रही है जैसे वीडियो बनाने जा रहा हूँ एकदम बोले तुम मूसला धार बारिश हो रही है हमारे इस समय जिले में तो दोस्तों अब आगे चलते हैं यह जो एडिटोरियल है जो शंपात की जनसत्ता का है और इसे लिखा है राजपुमार भारदुआज जीने और जो आज का बिशे है वह सिक्षा का श्वरूप और सवाल मैं आपको सचाई बताओं एक चीज़ हमारे देश में एजुकेशन जो सिस्टम है पूरी तरह से करप्ट है यह जानते हैं इसका ब्योशाई करण हो चुका है ब्योशाई करण की वज़़े से दोस्तों हमारे देश में जो आरज जक्तता फैली है उसक्षा जैसे महत्व भारद पूरी दुनिया चाहती है कि हमारे यहां ज़्यादतर हमारे देश के नागलिन को सिक्षी हो पर हमारे भारद जैसे देश में लोग चाहते हैं कि गिने चुने को सिक्षा मिले। ज़िए ऐसा नहीं होता तो बीटे के अम्टिक की पढ़ाई, बीएड की पढ़ाई, बीटीसी की पढ़ाई, अलब सरकारी जो सीटे होंगी, सव होंगी, डियर सव होंगी, उसके बाद कुछ मतलब नहीं है, चालिस हजार पचाहँ जारा पर समिस्टर भरीहे, कहीं कहीं तो एम्टिक की फिर दो-दोलाग पर समिस्टर चेचल्ग पर समिस्टर है, यह के उग्यिशन नہीं देना चाहते हैं, यह आपका एक्सपलोईट करना चाहते हैं, इसलिए ऐसे लोगने शक्षाफधान हों, और इस पर दोस्तों, शरकार को चाहिए कि तमाम तरह कि रूल और रेगुलेशन तमाम तरह कि एक्ट बनाये पर नहीं, सरकार को भीया बहुत बड़ा रिविन्यू जमरेट हो रहा है, आपको पता होगा, अगर सरकार ऐसा नहीं होता, तो लॉकडाउन में जहां पूरी तरह स अगर जाएंगे, जब घर जाएंगे तो पुरा परिवार संक्रमित होगा, वो आपके माध्यम से, यदि और कोई चीज लेने जा रहे हैं, दवा भी लेने जा रहे हैं, तो लोग पीट रहे हैं, यदि परची नहीं तो इतना मारेंगे, बीच में तो परची जब तक दिख जान, सही नागरिख की पैसान, तो बागे चुकते हैं, यहां पर लिखा, दिर्द शम्यान तराल में भारती महादीप के सोचने समझने के दिश्टी कोड में व्यापा कस्तर पर बदलाव देखने को मिला है, यवन और पास्षात्य संस्क्ति के आकरमट से भारती संस्कार पर भाशाओं का तेजी से चरण हुआ, इसका प्रभाव यह हुआ कि आज पास्षात्य संस्क्ति का मतलब वता है, दोस्तों, जो पश्चिमी शब्यतायें हैं, जिसे अमेरिका हुआ, बिटेन हुआ, ब्राजील हुआ, ठीक है, उसे पास्षात्य संस्क्ति के तेयां, यान जेवन यापन की सुगमता असानी से संभव है किन्तु इस प्रसंग की कठनाई ये प्रतीत होती है कि ईसे चन प्रसंग से नियोजन ब्यक्ति का आंतिमलच बनता जा रहा है भाईया है कि अर्थ प्रधान जंकल्पना कहीं सिक्षा के मुख्यों देशों को तिरोहित तो नहीं कर रही है पंडित दीन दयाल उपध्या ने मानों एक आत्मवाद दर्सन में सुस्पष्ट मत रखा कि अनभो प्रसारन की क्रिया कोई सिक्षा करते हैं एदि सिक्षा नहो तो समाज के जन्म ही नहो यदी हम प्रस्तर युग का प्रिश्ट उलोकन करें तो पता चलता कि मानों के विकास क्रम में मानोंने प्रारंभ में बिविन प्रकार की चटियों की कीमत पर अनभो प्रात किया कभी कबार क्या होता है दोस्तों, कुछ लोग कहते हैं कि कभी कबार जो बड़े हैं, जो बजुर्ग हैं, उनकी अनुभों को लेकर कुछ शीखना चाहिए, अगर बार बार आप यदि गलतियां ही करके सीखने का प्रास करेंगे ने, तो हो सकता कि आपका शमय बरबाद हो, औ कभी कभी गलतियां कुछ ऐसी हो जाती हैं कि फिर आपका जो दिशा है और जो देश पूरी तरह से बदल जाता है, इसलिए कुछ बाते हैं, बजुर्गों शेरा लिया करिए, हीरो मत बना करिए, नहीं हम गलतियां करके शीखेंगे, नहीं भी या, जो आपके बड़े हैं, परिवार के बजुर्ग हैं, या बड़े भाई हैं, वो भी अपने जीवनें बहुत कुछ देखे हैं, बहुत कुछ सीखे हैं, ठीक है, आपसे वो हो सकता है, बहतर और अच्छे जिन्दगी जीए हो, इसलिए उनके अनुभव को कभी कबार आप अपने अंदर अनुभूत या अनुभव पीडी-दर-पीडी स्थाना अंतरित हुआ, उसके बाद के अनुभव का जीवन की अन्य आवश्यक्ताओं और चुनोतियों के संदर में परिमार्जन किया गया, और परिशोधित अनुभव भावी पीडियों को हस्ता अंतरित किये गया, आपको पता है, कु परुपकारी का, एक रच्छक का, जिएक उसके DNA में कई साल से उसे उसी तरह बनाया गया, उसी के अनुरूप ढाला गया, इसलिए आज उसका DNA उसी तरह है, इसलिए वो ज्यादा तरहिंसक प्रविति का नहीं होता है, इसलिए वो परुपकारी होता है, अग्याकारी होता ह और यदि आप सेर का बच्चा जिलाएं तो ऐसा करने के लिए आपको उसे परुपकारी बनाने के लिए हो सकता है उसके पान साथ जैसे जो भी उसका वन्स है पान साथ वन्स को ठीक है धीरे-धीरे क्रमिक विकास में डाला जाया पालतू बनाया जा तब धीरे-धीरे जाकर उसके DNA में थोड़ा सा बदलाव आएगा, ने तो दोस्तों आप सोच रहे हैं कि जंगल से कोई सेर उठा लिया उसके बच्चे को, उसके बाद उसे पालतू बनाना, यदि आप सोच रहे हैं तो कभी भी आप पे हिंसक होकर प्रहार कर सकता है, आपको मार सकता है, क्यूंकि व अधिम से पड़े हुए बच्चे, एक तालिस और उनत्तर कितना होता है, फूशते हुए नजर आते हैं, उन्हें वैदि काल, गड़ना की चैत्र, पॉश, माघ, भालगू, नहीं पता, वे आईटी के सफल पेशेवर हो शकते हैं, लेकिन वे चाहते हैं कि उनकी माता का सव तक फ्रीज में रखा जाए, या तिरमी को ठगित कर दिया जाए, ताकि जब तक विश्वदेश वापस न आ जाए, अथवा उनकी अनुपस्तती में ही ये काम भी निप्टा दिया जाए, ऐसे कई उधारन है देश के एक नामी भारतिय पुदोगर की संस्थान की एक सेवा माई की मेरे तूश लिए हो गई, तो उन्हें समय पर सही उपचार नहीं मिला, कारण की अमेरिका में रहने वाला उनका बेटा बार बार संदेश भेजने पर भी 6 माह तक नहीं आया, ऐसी ही एक अन्य घटना में गुरू ग्राम की एक संब्रात बस्ती में रहने वाले एक स कुछ लोगों को सख हुआ कि नहीं, इस घर में कुछ तो अनुहोनी हुआ है, जब लोगों ने मा के स्थाने, लोगों ने दरवाजा खोला तो देखा कि, जो ब्यक्ती है, जो बुढ़ा बुजर्ग ब्यक्ती है, वो मरा हुआ है पिछले कई दिनों शे. ठीक है, अमेरिका में रहने वाला उनका बेटा हवाई अड़े से सीधा समसान घाट गया, संसकार कर वहीं से अमेरिका चला गया, मा उसे रुकने काग्रह करती रही, लेकिन वह नहीं रुका, और दुख में या मा भी आसामाई के मिरतों के उप्राप्त हो गई. रोजगार उन मुखी सिक्षा क्या वाकई इतनी निस्टिर होती है कि आपसी संबंदों मसने और प्रेम का परंतर तो सुस्क हो जाए, कहने का मतलब यह है, दोस्तों, आजकल हमारे देश में जो पढ़ाईयां चल नहीं है, वो रोजगार संबंदित हो रहा है, MBA क्या करता ह इन से कोई मतलम नहीं है, खाली, यदि मात्र आपको रोजगार प्रविती का एक बंदा बनाया जा रहा है, कि भावशे में आप कहीं भी रोजगार पार शकें, उसके बाद अपना जीवन निर्वा जी सकें, यदि आप समाजिक चीजों का जब अध्यन नहीं करेंगे, तो इससे आप समाज से कटे रहेंगे, परिवार से कटे रहेंगे, जो आजकल हो रहा है देश में, तो हुआ फिर दोस्तों, कुछ ऐसे पाटे क्रमों को हमारे देश में लागू करना पएगा, जिन से हमारे विक्तित हो का हमारी personality का विकाश हो, एक ऐसा विकाश हो जो बता दे कि समाज, परिवार और देश सबसे पहले ही आता है उसके बाद कुछ आता है या फिर सक्षागी अव संगरचना और ब्रांड पर इतना बल दिया गया कि ब्यक्ति से समस्ट्री के बीच संबंदों का परमुखवयब बिलोप हो गया आज का यूँवएमानन यांतरगी सुचना तकनी के चिकस्ता और सुच मे जैविक तकनी की आदी दि इभिन आदी दि शेत्रों में बिस्तार का यूग है बिद्ध्यालेओं और बिश्व बिद्ध्यालों में इन्ही आवस्यक और रोजगार अन्मोख बिश्यों के पटन पाठन पर बिश्य जोर है फिर युवा कभी नहीं जान पाएगा कि महाराना पृताब ने मुगलों से शंगर्स करते वे कभी जंगलों में घास की रोटियां खाए थी इससे ही है जब दोस्तों जब आप उपने बच्चों चोटे चोटे बच्चों को जब ये सारी चीज़ें कहानियां सिखाएंगे तो उसके अंदर एक नीडर एक जज़बा एक जो होता है कि लब बंदा डेरिंग वाला होगा तो ये चीज़ें धीरे धीरे ने ब खली पैदा हो रहा है ना महराना परताफ ना सिवाजी ना भगश्षिंग क्योंकि अब तो सारे लोग मोबाइलों में बीजी हैं बच्चा उधर लग देंगे और हलो हाइक कर रहा है इंस्ट्राग्राम कर रहा है और जो बुड़े बुजरुग हैं उनको ओल्ड होमेज मे बेज दिया तो कौन बंदा है जो कहानियों के माधम से बच्चे का विकास करेगा थे ला पुंजी में विश्व की सरवादिक वर्षा होती है भारत की अवधार्ना या बिद्या बे मुकते है अर्थात बिद्या निस शिक्चा वैज जो मुकती का मारग पर सस्त करती हो सिक दूप ब्यवहार में धन की आवशकता होती है, किन्तु जीवन का वास्तिक धे तो सिक्षा के माध्यम से मानों के पुरुखों के अनुभों को और अधिक सम्मध सम्मरिद करना और प्रकृती से गूरतम सिधानतों का विशलेशन करना है, ताकि मानों पुनस्च अपनी प्रक क्लित शम ब्यवहार कर सके, क्या हमें विश्व ऐसा ही मिला था कि बेजिंग में 24 घंटे बैतीत करने वाला बैतीत करने वाला बैती अंचाहे ही 40 से ग्रेड जितना धुमुरपान करने को विवश है, इसलिए बार बार यह प्रश्ण हमें भीतर से बिचलित करता कि विकास क अंधी दोड ने कहां लाकर खड़ा कर दिया है, रुजगार उन मोखी सिक्षा के साथ अनिवार गूपशे मानों को जब तक इतिहास भगोल समासा आदे वीश्यों का घंट दिन नहीं करवाय जाता, तब तक रुजगार उन मोखी सिक्षा नगर मान अगर तो बसा देगी, लेकिन भुधा शहर होंगे, वहाँ बसने वाला कोई नहीं होगा, तो दोस्तों आप देख सकते हैं, आज जो छोटे-छोटे जो बच्चे हैं, जो आज की जनरेशन के लड़के हैं, 16-17 शाल के हैं, उनके अंदर का जो एक, बलब जो बिहावियर है, वो बड़ों का शमान बहुत कम करना जाते हैं, दिन भर पबजी खेलेंगे, इस्ट्रागराम देखेंगे, फेस्बुक पर लाइशा लगता है कि उन्हें करूनों रुपए मिलते हों, इतना ज़दा उसके प्रती वाकरसित हो चुकी हैं, तो ऐसी चीजों से उन्हें दूर रखें, मैं सरी बता एक गंटे ज़्यादा उस पर समय ना दें, और बच्चों को ज़्यादा कहानियों के माध्यम से प्रिरित करें, अच्छी फिल्में दिखाएं, ऐसी तमाम तरह की समाजिक और आंदोलन से प्रिरित फिल्में हैं, कहानियां जिनके माध्यम से बच्चे का आंतरिक रूपश सारे रिक और मांसिक सारी चीजों का विकाश हो, ठीक है, नहीं तो दोस्तों, उसके अंदर से एमोसन्स खतम हो जाएंगे, ठीक है, क्यूंभी आज कल वही हो रहा है, छोड़े-छोड़े बच्चे जैसा जैसा अपराद कर दे रहे हैं, आप क्यूंकि जो घर का गार जीन वो नहीं देख रहा है, क्यों कौन से फिल्मे देख रहे हैं, वो क्या कर रहे है, 6-6-12 गंती अखे इतना व्यत्थीत क्यूं कर रहे हैं, तो इस पर हमें बहुत ही आवश्कता है, केर करने का, शरव इलाइंस करने का, समाज में सद्सकार रुश्वाधा के बिना व्यक्ति सिक्षा धूरी कही जाएगी साले सिक्षा एक नट अनेक मनुष्य का निर्माड नहीं करती संसार और अध्यापन का बहुत साच्छित्र ऐसा है जो साले सिक्षा से बाहर है इसका सीधा आर्थ है कि साले सिक्षा यानि बिद्यालेयों, महाबिद्यालेयों और विश्व बिद्यालेयों, आदिमी प्रदान और ग्रहन की जाने वाले सिक्षा के अतरित संसकार और श्वाध्याय भी महत पूना धार है उसे इसादान सब्दों में कहें तो ये अंतर पड़े होने और कड़े, होने के बीच का अंतर है साले सिक्षा के साथसत और उसके पाश्चाद भी बिख्ती समाज के संपर्क में आता है समाज के प्रतेक अंगल लोग विवहर से उसके संसकार निर्मित होते हैं बिद्यार्थिक ग्रहण की गई सिक्षा को समाज के अनुकरण से तौलता है, यदि उसे प्राव सिक्षा लोग ब्योहार में साम में प्रतीत होता है, तो उसकी वह सैचड़ी का नुभूती स्थाई भाव में परिवर्तीत हो जाती है, वह उस भाव और ग्यान पर और अधिक चिंतन और शोद करते हुए उस बिंदू और विशव को समरिद करता है, विद्यार्थिक गणित और विज्ञान के साथ विद्याला में अभी सिक्षा की अपने से बोलो का आदर किया जाए, किन्तु वह उस पर तब भी कार्यान वयन नहीं कर पाता है, जब वो समाज में न प्रयोगों और अनुबहुत से सक्षा को प्रायोगिक तोर पर रुपांतित करता है, संसकार उश में इस भाव का और दीपन करते हैं कि प्रयोग कितने लोकोप योगी हैं, क्या उनका प्रति फलन वर्तमान परिवीश और मानों के उत्र उत्तर विकास के लिए साहय का या क जोड़ दें, जो मैं सही बता हूँ, अपने बच्चों को या दो BFC कराओ, जैसे कि यदि आपको जाना उस सेक्टर में, फिजिक्स हो, केमेस्ट्री हो, मैथ हो, बाय हो, इन सारी चुजों का, ठीक है, रोज गारुन मुखी भीसेयों को मत चुनिये, बीटेक, एमटेक फर पेपर देने जारे नहीं, अच्छे से क्लास जोइन करिए, चीजों पर बिचार भी मस करिए, आप बहुत अच्छा वक्ता बनेंगे, लेकर बनेंगे, समाज को नया आयम देंगे, समझ रहे हैं, तो कुछ ऐसे बिशेयों को आप प्रात्विक्ता देश रकते हैं, अग्रे जाकि देश को, समाज को एक नया कुछ दे सकते हैं, बहतर कर सकते हैं, ठीक है, या विद्यार्थी को नूतन बिचारों के प्रशाव और तकपश्चात उन्हें मुर्थ रूप देने की प्रक्रिया जोड़ता है, सक्छा को वह रिंड है, जो पिछली पीडी से अगली जन से निखारती है, विशेवस्तो ग्यान का ओज बढ़ता है और जो सर्व हितकारी और सर्व शुकारी होते हैं, आज के लिए इतना ही नमस्कार दन्यवाद हैं